समस्कार दोस्तों सागत आप सभी का आपके अपने चैनल सिग्मा यूथ इंजिनियर्स पे मेरा नाम है विबिन यादव और आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको VMC मशीन पे आफसेट कैसे लेते हैं यहां पर मैं आपको पूरा डेटेल में बताऊंगा कि वर्क आफसेट कैसे लेते हैं और वर्क आफसेट लेने के जो टीम मैथड है कॉर्नर आफसेट सेंटर आफसेट और होल से जो आफसेट लेने का मैथड आपको एकस्प्लेइन करूंगा आज के इस वीडियो में आज मैं जो डिसकस करने जा रहा हूं वो है सेंटर आफसेट क दिखाई देगी और एक भी step मिसमत करना end तर देखना कुछ detail में मैं आपको इस वीडियो के end में बताऊंगा कि आपको offset लेते वक्त आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है वो चीज़ में आपको इस वीडियो के end में बताऊंगा तो चलिए फिर वीडियो के start करते ह VMC मशीन पे offset लेने के लिए सबसे पहले हमें MDI mode select करना होगा MDI mode यानि की manual data input mode इस mode में हम अपनी मशीन के spindle को rotate करेंगे अब आपका सवाल हो सकता है कि offset लेते वक्त हम spindle को on क्यों करते हैं देखिए spindle को on करने का एक reason यहाँ पर ये भी है कि अगर हम बिना spindle को rotate किये या tool को rotate किये workpiece के edge पर touch कराएंगे तो in case गलती से हमने अगर feed जादा दे दी तो हमारा tool जो है वो workpiece के साथ टकरा सकता है और तूट सकता है इसलिए हम क्या करते हैं अपने tool को rotate करा देते हैं जिससे क्या होता है अगर गलती से हमने feed जादा दे दी तो tool जो है workpiece के साथ टकराएगा तो जो workpiece का material है वो cut इसलिए हम अपने tool को rotate करा देते हैं तो tool को rotate कराने के लिए हम क्या करेंगे command देंगे वो command होगी M03S2000 इस command से हम अपने spindle को 2000rpM की speed से rotate करा देंगे जब हमारा spindle 2000rpM की speed से rotate करना start कर देगा तब हम handle mode select करके अपने tool को workpiece की X axis वाली side पर ले जाएंगे आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हमारा टूल जो है X-axis की तरफ जा रहा है और दीरे दीरे हम इसको टच करा देंगे जैसे हमारा वर्कपीस जो है टूल के साथ टच कर जाएगा हम इस पोजीशन पर अपने टूल को होल्ड कर देंगे मतलब की यहीं पर खड़ा रखेंगे और अपने कंट्रोल पैनल की स्क्रीन पर चलेंगे तो कंट्रोल पैनल की स्क्रीन आप देख ली दिया यहाँ पर अब हम को क्या करना है यहाँ पर रेफरेंस करना है मतलब इस position को reference करना है यानि x की value 0, y की value 0, z की value 0 करनी है ताकि हम इस workpiece की dimension को calculate कर सकें तो उसके लिए हमें क्या करना होगा position button को press करना होगा जैसे हम position button press करेंगे हमारे सामने जो screen आएगी वो absolute लिखे आएगा जहांपर x, y और z की value जो है लिखी हुई है बट हमको क्या करना है relative coordinate system में हमको reference करना है तो rel जहांपर लिखा हुआ है उस button को press करना है जैसे हम rel button को press करेंगे तो हमारे सामने relative coordinate system की position आजाएगी यहांपर आप all axis position भी देख सकते हो मतलब relative भी देख सकते हो और machine की भी देख सकते हो और उसको देखने के लिए आपको all वाला जो button है इसको press कर देंगे तो आपका जो है all axis की position आपको यहां पर दिख जाएगी ठीक है बट हमें अभी offset लेना है तो हम क्या करेंगे जो right hand corner पे OPRT लिखा हुआ है यानि कि operator panel लिखा हुआ है उस button को press करेंगे उस button को press करते ही हमारे सामने जो screen आएगी उसमें origin लिखा होगा preset लिखा होगा तो हमें क्या करना है origin button को press करना है origin मतलब x की value 0, y की value 0, z की value 0, a की value 0 यह चारो axis जो है इनकी value 0 हो जाएगी तो origin पे जैसे ही हम click करेंगे हमारा जो x, y, z और a है यह edit mode में पहुच जाएगा और जैसे ही edit mode में पहुचेगा हम all axis reset जो al-ax लिख के आ रहा है इस button को press करतेंगे जैसे हम इस button को press करेंगे तो हमारे x की value, y की value, z की value और a की value यह 0, 0, 0 हो जाएगी यानि की हमारा जो reference हमने ले लिया अब हमें क्या करना है वर्कपीस के x, axis की opposite वाली जो side है वहाँ पर अपने tool को ले जाना है जैसे ही हम opposite direction में tool को ले जाएगे उठाके और वहाँ पर touch कराएगे दूसरी side पर touch कराएगे तो जैसे हमारा tool touch करेगा तो हमारे सामने relative coordinate system में उसकी value शो करेगा तो हमको सिर्फ x की value देखनी है क्योंकि हमने अपने tool का movement x axis में कराया है तो x axis में आप देख सकते हैं 101.0 ये value आ रही है इसका मतलब है कि हमारा x जो पहले touch कराया था और अब touch कराया है उसके बीच की distance जो है 101 mm है और हमको यहाँ पर लेना है center offset तो center offset लेने के लिए हम इसके center में अपने tool को ले जाएंगे तो center क्या होगा इसका 101 divided by 2 equal to 50.5 ये हमारे workpiece का center हो जाएगा तो यहाँ पर हम अपने tool को उठाएंगे वापस और center पे ले के जाएंगे जैसे ही हमारा tool 50.5 जो coordinate है इस पर पहुँचेगा अब हमको offset की बाकी प्रक्रिया करनी है तो इसके लिए आप machine के control panel पे चलिए यहाँ पर आपको दबाना है offset button जैसे ही आप offset button प्रेस करोगे तो आपके सामने जो screen आएगी offset oblique length जहाँ पर आपको geometry offset और wear offset दिया हुआ है यहाँ पर आपको जो है पैनल के नीचे आप देखिए work लिखा हुआ है work वाले button को हमको प्रेस करना है जैसे हम work button को प्रेस करेंगे तो हमारे सामने work coordinate system खुल जाएंगे जहाँ पर आप देख सकते हैं G54, G54, 001, G55, 002, G56, 003 यह जो coordinate system है यह open हो जाएंगे अब हमको G54, 001 में offset लेना है तो X axis को select करेंगे याणी की अपना जो arrow keys है उनकी help से अपने cursor को X axis पर लेके आएंगे जैसे हमारा cursor जो है X axis पर आ जाएगा तब हम यहाँ पर type करेंगे x 0.0 जैसे हम x 0.0 type करेंगे तो screen के नीचे जो measure button बन किया जाएगा यह measure button हमको press करना है जैसे हम measure button press करेंगे तो x की value जो है जहाँ पर लिखी हुई है वो change नहीं होगी बट जो coordinate हमने यहाँ पर दिया है वो हमारा x 0.0 read कर लेगा मतलब machine के हिसाब से यह चीज हमारे offset point में पहुँच गई इस तरह से हमारा x axis का offset हो जाएगा अब हमें क्या करना है y axis में offset लेना है तो यही procedure हमको दुबारा से repeat करना है इस procedure को repeat करने के लिए हमें क्या करना होगा अपने tool को handle mode में select करना है और y axis की तरफ लेके जाना है y axis में हम पहले touch कराएंगे जैसे हमारा tool जो है workpiece के side से touch हो जाएगा तो हम क्या करेंगे position बटन को press करेंगे और वहाँ पर reference करेंगे reference करने के लिए relative coordinate system प्रेस करेंगे फिर operator panel में जाएंगे operator panel में जाते ही हम origin बटन को प्रेस करेंगे और origin बटन को प्रेस करने के बाद हम all axes reset कर देंगे इससे हमारी all axes reset हो जाएंगी यानि की x की value, y की value, z की value, a की value 0 हो जाएगी अब हमें सिर्फ y axes में अपने tool का movement कराना है तो y axes में अपने tool को लेके जाएंगे दूसरी side और वहाँ पर touch कराएंगे और workpiece की जो length है y axes में वो measure कर लेंगे यहाँ पर measure के आ रही है 70 mm आ रही है तो 70 mm का half जो रहेगा value उस पे हम अपने tool को लेके जाएंगे तो 70 का half 35, तो 35 mm पे हम अपने tool को लेके जाएंगे और वहाँ पर अपने tool को खड़ा करेंगे उसके बाद हम control panel पे चलेंगे control panel पे हम लगाएंगे offset button प्रेस करेंगे offset button को प्रेस करने के बाद हमारे सामने जो screen आएगी उसमें हम work coordinate system को प्रेस करेंगे work coordinate system को प्रेस करने के बाद हम G54001 में y axis को select करेंगे और वहाँ पर arrow key की help से अपने cursor को लेके जाएंगे और फिर y 0.0 type करेंगे और panel पे लगे हुए measure button को प्रेस करेंगे जैसे ही हम measure button को प्रेस करेंगे तो हमारा y axis का offset है वो हो जाएगा तो इस तरह से हमारा x और y axis का offset जो है हमने कर दिया अब हम z axis का offset लेके बताएंगे आपको कि z axis में offset कैसे लिया जाता है तो z axis का offset लेने के लिए आपको अपने tool को workpiece के top surface यानि कि जो उपर वाला हिस्सा है उस पर touch कराना है वहाँ पर जैसे ही आप tool को touch कराएंगे तो आप आपको reference करने की ज़रूद नहीं है यहाँ पर सिर्फ आपको offset button को press करना है offset button को press करेंगे उसके बाद फिर work coordinate system जो है उसको open करेंगे work button को press करके फिर उसके बाद g54001 में जाएंगे z की value जहाँ पर लिखी हुई है वहाँ पर अपने cursor को लेके जाएंगे arrow key की help से और फिर वहाँ type करेंगे z 0.0 और उसके बाद measure key को दबा देंगे इस तरह से हमारा जो work offset है z axis में हो जाएगा तो अब हमारी जो center point है work piece की उस पर x की value 0, y की value 0 और z की value 0 measure हो चुकी है यानि कि हमारा center offset ok हो गया है अब जब भी हम अपना program run करेंगे और उसमें g54 की value देंगे तो हमारा जो offset है वो यहाँ से ले लेगा तो यह offset का basic funda था इसमें हमको यही चीजें करनी थी यहाँ से लेगा